हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आज आप लोग को Vitamin E capsule से क्रीम बनाना बताऊंगी। ये क्रीम बहुत ही ज़्यादा असरदार है, हंड्रेड परसेंट नेचुरल इंग्रेडिएंट से बनी है। इस क्रीम के लगाने से आपकी स्किन लाइटनर, वाइटनर और ब्राइटनर होती है और आपके चेहरे से जितना भी कालापन है, सनटैन है, वो भी रिमूव होता है। आपके चेहरे पर काले से काले दाग धब्बे हैं या फिर किसी भी तरीके के निशान है, pigmentation है, झाइयाँ हैं या फिर रिंकल फाइनेंस या फिर डार्क सर्कल्स है, वो भी इस क्रीम के यूज करने से रिमूव हो जाते हैं और आपकी skin clean, clear, spotless, glowing बनती है। तो दोस्तों चलिए देख लेते हैं इस क्रीम को कैसे बनाना है। इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों तो इस क्रीम को बनाने के लिए एक क्लीन बॉल ले लीजिए एंड अब आपको लेना है एलोवेरा जेल। यहाँ पर मैं बोरो प्लस का केसर चंदन एंड Vitamin E वाला एलोवेरा जेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। आपके पास जो भी ब्रांड का एलोवेरा जेल हो आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ आप आपको मार्केट वाला ही एलोवेरा जेल का इस्तेमाल करना है। घर के जो प्लांट का एलोवेरा जेल का इस्तेमाल आपको नहीं करना है। तो आप two tablespoon aloe vera gel ले लीजिए। दोस्तों एलोवेरा जेल स्किन को डीपली हाइड्रेट करता है, मॉइस्चराइज करता है, चेहरे से पिंपल एक्ने के मार्क्स को रिमूव करता है, pigmentation को हटाता है, डार्क सर्कल्स को रिमूव करता है और सनटेन को भी रिमूव करने में बहुत हेल्प करता है। तो आप टू टेबल स्पून ले लीजिए। एंड नेक्स्ट इंग्रेडिएंट आपको लेना है स्वीट आलमंड ऑयल, यानी बादाम रोगन का ऑयल आपको लेना है। मेरे पास यहाँ डाबर का है, आपके पास जो भी ब्रांड का हो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों ये भी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। ये स्किन से काले से काले दाग धब्बे, pigmentation को रिमूव करता है एंड स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करता है, स्किन को ग्लोइंग, Spotless एंड फेयर बनाता है। बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है स्किन के लिए। अगर आप रेगुलर बेस पे विंटर में इस ऑयल से अपने फेस पर मसाज करके सोती है ना, तब भी आपकी स्किन ग्लोइंग हेल्दी होती है। तो आपको two teaspoon aloe vera gel में एक चम्मच आलमंड ऑयल का इस्तेमाल करना है। अब दोस्तों नेक्स्ट आपको लेना है जो कि इस क्रीम का मेन इंग्रेडिएंट है, वो है विटामिन ई की कैप्सूल। तो आप दो कैप्सूल ले लीजिए। दोस्तों ये विटामिन ई के कैप्सूल आपको किसी भी केमिस्ट शॉप पे इजीली मिल जाते हैं। तो आपको दो कैप्सूल का ऑयल इसमें डाल देना है। दोस्तों विटामिन ई के कैप्सूल भी स्किन के लिए बहुत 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 ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। ये आपके चेहरे से हाइपर pigmentation, डार्क सर्कल्स को रिमूव करते हैं, दाग धब्बे को हटाते हैं, स्किन को अंदर से ही डीपली मॉइस्चराइज एंड हाइड्रेट करते हैं, ठीक है, और रिंकल फाइनेंस को हटाते हैं। तो आप दो कैप्सूल इसमें डाल दीजिए। नेक्स्ट आपको लेना है rose water. Rose water, I love rose water, मेरा तो फेवरेट है, किस किस को पसंद है। रोज़ वाटर से दोस्तों सबसे मैंने कि इसमें फ्रेगनेंस काफ़ी अच्छी आएगी इस क्रीम में रोज़ वाटर डालने से। एंड ये स्किन को टाइट करता है, पोर्स को श्रिंक करता है, पीएच लेवल को बैलेंस रखता है। तो आप टू टेबल स्पून रोज़ वाटर इसमें डाल दीजिए।
अब दोस्तों आपको सारी चीज़ों को करना है अच्छे से मिक्स। मिक्स करने में आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन आप मिक्स करती रहिए। जैसे जैसे आप इसको मिक्स करोगे ना, वैसे ही वैसे ही क्रीमी टेक्सचर में आती जाएगी। देख सकते हो मिक्स करते करते ये कैसे चेंज हो गई है, देख पा रहे हो आप। तो कुछ इस तरीके से क्रीम की तरह एकदम स्मूथ क्रीम की तरह बनकर रेडी हो जाएगी। दोस्तों ये क्रीम बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, आप बना के ज़रूर दोस्तों इसको लगाना। तो देख सकते हो क्रीम बनके रेडी है। अब दोस्तों आप इस क्रीम को एक एयर टाइट कंटेनर में, आपको साफ़ सुथरा कंटेनर लेना है, उसमें आप इसको स्टोर करके रख सकते हो। एक से दो महीने तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है दोस्तों। आप रूम टेम्परेचर पर रखिए, जब भी आपको लगाना हो आप लगा लीजिए। सबसे ख़ास बात इसकी यही है कि ये ख़राब नहीं होती है। दोस्तों मार्केट के मॉइस्चराइज़र कितने ज़्यादा महंगे महंगे आते हैं क्रीम, और उनमें केमिकल भी होता है, लेकिन इसमें आपका बिल्कुल भी पैसा खर्च नहीं होगा इसे बनाने में, और केमिकल फ्री है, हंड्रेड परसेंट नेचुरल है और रिजल्ट आपको अमेजिंग मिलेंगे। और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा अच्छी, एकदम स्मूथ, और ये ऑयली बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी चिपचिपा फील आपको नहीं होगा। तो चलिए मैं आप लोगों को अपने फेस पर लगा कर भी दिखा देती हूँ कि इसको कैसे लगाना है। तो दोस्तों आप रोज़ रात में अपने फेस को क्लीन करके सोती होगे, सोते हो ना, अगर नहीं सोते हो तो आप अपने फेस को क्लीन करके सोया करो। फेस वॉश से अपने फेस को क्लीन करना है। उसके बाद आपको इस क्रीम को लेकर अपने फेस पर डॉट्स बना लेना है। उसके बाद हल्के हाथों से मसाज करना है। दोस्तों मैंने आपको रात में इसलिए बताई क्योंकि रात में समय ज़्यादा मिलता है और रात में हमें कहीं जाते नहीं हैं, सो जाते हैं। तो अगर आप रात में इस क्रीम को लगाओगे तो आपको रिजल्ट जल्दी मिलेगा और बहुत ही अच्छा मिलेगा। वैसे तो आप इस क्रीम को कभी भी लगा सकते हो, कोई टाइमिंग नहीं है। आप दिन में लगाइए, मॉर्निंग में लगा सकते हो, जब भी आप फेस वॉश कीजिए और इस क्रीम को मॉइस्चराइजर की तरह लगा सकते हैं। लेकिन रात में लगाओगे तो आपको ज़्यादा जल्दी रिजल्ट अच्छा मिलेगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, मसाज ज़रूर करना है इससे लगाने के बाद पाँच से दस मिनट के लिए मसाज कीजिए ताकि क्रीम आपकी स्किन में अंदर तक एब्जॉर्ब हो जाए और आपको अच्छा रिजल्ट मिले। एंड मसाज करने से ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, स्किन टाइट होती है और रिंकल फाइनस भी रिमूव होते हैं। एंड उसके बाद आप सो जाइए। नेक्स्ट मॉर्निंग आप जैसे अपने फेस को वॉश करते हैं वॉश कर लीजिए, ठीक है। तो आप इस क्रीम को बनाकर ज़रूर लगाइए, उसका रिजल्ट कैसा मिलता है मेरे साथ आप ज़रूर शेयर कीजिएगा दोस्तों। तो यही थी आज की वीडियो। वीडियो हेल्प रहा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you.